हेलो फ्रेंड, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं अच्छे होंगे। आपका स्वागत है Shakuntala k rasoi एंड vlog में। आज हम बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और सुपर सुपर रेसिपी। तो आज हम यहाँ पे क्या बनाने जा रहे हैं, आप लोग भी बताइएगा मुझे कि मैं अब क्या बना रही हूँ। आपको कैसे पता होगा कि मैं क्या बना रही हूँ? मैं बना रही हूँ यहाँ पे टमाटर प्याज की चटनी, बहुत ही टेस्टी। ये चटनी अब अगर एक बार आप बना लोगे और फ्रिज में दस से पंद्रह दिन तक स्टोर करके रख दो, ख़राब नहीं होगी। फ्रिज में क्या आप ऐसे ही खुले में भी रख सकते हैं रसोई में, वो भी आपकी चार पाँच दिन तक ख़राब नहीं होगी। अगर अच्छे से जैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही आपने बना ली तो ये चटनी जल्दी से ख़राब नहीं होगी। आप ट्रैवल कर रहे हैं, सफ़र में कहीं जा रहे हैं, उसके लिए चटनी बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो यहाँ पे हमने टमाटर को कट कर लिया है और कुछ अदरक कद्दूकस की हुई है और हम यहाँ पे कुछ हरी मिर्ची कट कर लेंगे। फ्रेंड यहाँ पे हम लेना है प्याज, वो भी हमने कट करके रख लिया है। तो सभी चीज़ों को हमने चॉप करके रख लिया है। चलते हैं किचन में, एक कढ़ाई ले लिया, उसमें डाल दिया हमने सरसों का तेल। अब तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हमें सरसों का तेल गर्म होने में थोड़ा टाइम लगता है, स्लो गैस पे करना है। ज़्यादा हाई फ्लेम पे रखेंगे तो बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा, तो उसका जो फ्लेवर रहता है वो तो अच्छा नहीं रहता है। फ्रेंड इसमें हमने डाल दी थोड़ी सी राई और यहाँ पे हमने डाल दिए करी पत्ते। ये सूखे हुए करी पत्ते हैं, आपके पास ताज़े फ्रेश हैं तो वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पे थोड़ी हींग डाली है और हमने इसमें डाल दिया थोड़ा सा जीरा और अदरक कद्दूकस की हुई। डालने के बाद तो हम इसमें डाल देंगे प्याज जो हमने लंबी स्लाइड में कट करके रखा है। फ्रेंड यहाँ पे प्याज का कोई मेजरमेंट नहीं है, आप कितनी ज़्यादा चटनी बनाना चाहते हैं उतना प्याज ले लें। जैसे कि हमने यहाँ पे आधा किलो प्याज लिया है तो लगभग तीन सौ ग्राम टमाटर चाहिए। ज़्यादा टमाटर डालेंगे तो फिर खट्टा आ जाएगा, पन हो जाएगा, क्योंकि बहुत बराबर नहीं करना है। अगर हमने आधा किलो प्याज लिया है तो तीन सौ ग्राम टमाटर मेजरमेंट सही है। तो मिक्स करेंगे और मीडियम गैस पर पकने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे चार पांच हरी मिर्ची। आप कितना तीखा पसंद करते हैं उतनी आप डाल सकते हैं। अगर थोड़ी चटपटी बनाएंगे तो अच्छी लगती है, इसीलिए हमारे बच्चे तो ज़्यादा चटपटी नहीं खाते हैं, इसलिए हम फ्रेंड थोड़ा कम ही तीखा रखते हैं। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें और ज़्यादा मिर्ची डाल सकती हैं। तो प्याज का कलर थोड़ा चेंज होने ही वाला है, तो इसमें हमने डाल दी हाफ टी स्पून हल्दी। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून garam masala, half tea spoon भुना हुआ जीरा और हाफ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। इसमें डाल दें थोड़ा सा caat masala. डालने के बाद सभी को अच्छे से मिक्स करें। caat masala नहीं है तो कोई बात नहीं, है तो डाल दीजिएगा। इसे मिक्स करेंगे और हम प्याज को थोड़ा इस तरीके से पिंच कर देंगे। मिक्स करते जाएंगे प्याज को और प्याज हमारा लगभग पकने वाला ही है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने टमाटर कट करके रखे थे वो सभी टमाटरों को डाल देंगे फ्रेंड, और अच्छे से मिक्स करेंगे और पकने देंगे। अब हमें टमाटरों को भी खूब अच्छे से पकाना है फ्रेंड। यहाँ पे पानी बिल्कुल नहीं डालना है। जितना अच्छे से आपका टमाटर पक जाएगा उतना अच्छा चटनी बनेगा और उतना ज़्यादा दिन चलेगा, ख़राब नहीं होगा। फ्रेंड यहाँ पे एक चीज़ हमने नहीं डाली है, वो है ajwain, तो वो भी आप डाल सकते हो स्टार्टिंग में, क्योंकि ajwain का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और वो पेट के लिए भी अच्छी होती है खाने के लिए, तो ajwain भी खाना चाहिए, पर मेरे पास नहीं थी, लेकिन अगर है तो ये चटनी में डालना ज़रूरी होता है। हमारे पास नहीं थी इसलिए हमने नहीं डाला। इस तरीके से मिक्स करेंगे। टमाटर हमने थोड़े बड़े काट दिए थे, तो जितना आप छोटा काटेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे न टमाटर पीसने का न प्याज पीसने का झंझट बिल्कुल नहीं है और बस चटनी बनके एकदम तैयार हो जाती है। फ्रेंड ये चटनी बहुत ही टेस्टी तैयार होती है और ये चटनी से ब्रेड सैंडविच भी बनता है। अगर आप चाहेंगे तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी ब्रेड सैंडविच की रेसिपी। tomato chutney के साथ में बहुत ही टेस्टी बनती है। तो फ्रेंड चटनी हमारी यहाँ पे लगभग पक चुकी है और इसी तरीके से मीडियम गैस पर पकाना है। फ्रेंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी करें, कमेंट करें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहले से हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी ये चटनी कैसी लगी। मैं आपके लिए यहाँ पे वेजिटेरियन ऐसी तरीके से रेसिपी लाती रहती हूँ, तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फ्रेंड हमने यहाँ पे डाल दिए हरे धनिया जो हमने छोटे छोटे पीस में कट करके रखे थे। धनिया डालने से बहुत ही खुशबू अच्छी आ जाती है। अगर फ्रेंड एक यहाँ पे मैं आपको बात बताना चाहती हूँ, अगर आपको ये चटनी एक दो दिन में ही ख़त्म करनी है तो आप इसमें धनिया डालें। अगर ये चटनी आपको चार पाँच दिन तक रखनी है तो धनिया ना डालें, क्योंकि धनिया हरा पत्ता होता है और वो जल्दी से उसमें पानी रहता है तो ख़राब होने का चांस रहता है। तो चटनी हमारी बन चुकी थी, कढ़ाई को हमने नीचे उतार लिया है और हमने एक बाउल में चटनी को ट्रांसफ़र कर रहे हैं। फ्रेंड इस तरफ से कलर थोड़ा अच्छा नहीं आ रहा है, मेरा मोबाइल थोड़ा साइड में रखा था इसलिए, नहीं तो इसका कलर एकदम बहुत ही अच्छा है।
ये ब्लैक नहीं हुई है, ये रेड रेड ही है चटनी, पर ये कैमरा शायद पता नहीं कैसा हो गया, इसकी वजह से इसमें शायद कलर अच्छा नहीं आ रहा है, मैंने बाद में देखा है, तो उसके लिए आपको सॉरी। और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो हम यहाँ पे रख देंगे कुछ हरी मिर्ची और ये चटनी बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट बनके तैयार हुई है फ्रेंड। ब्रेड के साथ, पराठे के साथ और नान, चपाती, किसी के साथ भी आप खा सकते हो, रोटी के साथ, पूड़ी के साथ, बहुत ही टेस्टी लगती है। सफ़र के लिए तो ये एकदम बहुत ही अच्छी है। अगर आप कहीं जा रहे हैं, दो तीन दिन का ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं, तो आप इस तरीके से चटनी बना के साथ में ले जा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। मैं जब भी बाहर कहीं जाती हूँ हमेशा ये चटनी बना के ले जाती हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि मैं आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर करूँ चटनी की, तो इसलिए मैं आपके साथ ये चटनी लेके आई हूँ। अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you, bye bye. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। राधे राधे।